हेलो फ्रेंड, मैं रेखा Meher Garden से आपका स्वागत करती हूँ। और कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ कि आप बहुत ही अच्छे होंगे और गार्डनिंग में मस्त होंगे। और क्या कहूँ, चलिए दोस्तों, आज मैं आपको अपने न्यू प्लांट से मिलवाती हूँ जो कि कचनार का प्लांट है। बहुत लोग पूछ रहे थे कि कचनार को आपने किस तरह ग्रो किया है, इसके बारे में कुछ बताइए। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ। दोस्तों, ये इसको इसका वैज्ञानिक नेम नेम bauhinia variegata है, जिसको कचनार कंचन नाम से जाना जाता है। एशिया के सभी देशों में ये दोस्तों पाया जाता है। भारत में सब जगह ये पाया जाता है और चीन में, Nepal में, भूटान में और अक्सर ये पाया जाता है। दोस्तों, इसकी खेती भी होती है। और ये ये जो प्लांट आप देख रहे हो, ये बहुत ही बड़ा प्लांट होता है, बहुत अच्छा और मेडिसिन से भरा होता है ये प्लांट। तो दोस्तों, मैंने इसको पॉट में कैसे ग्रो किया है, इसको आप पॉट में भी लगा सकते हो क्योंकि इसकी दोस्तों बोनजाई बहुत ही अच्छी बनती है। तो बोनजाई बन बना सकते हैं आप इसको। तो आप जब भी इसको पॉट में लगाएं, थोड़ा बड़ा पॉट सिलेक्ट करें। और बड़ा पॉट सिलेक्ट करने के बाद दोस्तों आपको इसकी मिट्टी को वेल ड्रेन बनाना है। वेल ड्रेन मतलब आपको सिक्सटी परसेंट मिट्टी लेना है और इसमें थर्टी परसेंट गार्डन सॉइल बालू लेनी है और इसमें थोड़ी सी खाद मिला के इस प्लांट को आपको लगा देना। इसकी पत्तियों का आप शेप देख रहे हो दोस्तों, इसकी पत्ती क्या इस तरह से शेप होने की वजह से इसको हम पहचान सकते हैं कि एक कचनार का हार्ट शेप की पत्ती होती है दोस्तों इसकी। और ये मेडिसिन से भरा प्लांट होता है, इसमें इसकी मेडिसिनल वैल्यू बहुत है। और दोस्तों इसकी जो इसकी मेडिसिनल वैल्यू है कि इसकी जो फूल है और इसकी छाल है, इसकी पत्तियां हैं, सब दोस्तों हमारे काम आती हैं। इसकी छाल को अगर हम इसकी छाल को पीस लेते हैं और पीस के इसके फोड़े फुंसी में लगाते हैं तो हमारी फोड़े फुंसियाँ भी गायब हो जाती हैं दोस्तों। और इसकी पत्ती को खाने से हमारे मुंह के अंदर जो छाले होते हैं वो भी ख़त्म हो जाते हैं दोस्तों। इसकी फूलों से सब्जी भी बनती है। तो ये बहुत ही उपयोगी प्लांट होता है कचनार। बहुत ही कम, इतना ज़्यादा ये दोस्तों लगाया जा रहा है आजकल। तो इसकी खेती भी होती है, इसके फूल है ना बहुत ही उपयोगी होते हैं। तो दोस्तों इसके ये कचनार के फूल तीन कलर में हमारे भारत में देखे गए हैं।
एक तो वाइट और एक पिंक सा होता है और एक येलो कलर का होता है। दोस्तों इसमें ये समर का प्लांट है, इसमें समर में बहुत सुंदर से फूल आते हैं और जैसे कि मैंने बताया कि ये तीन कलर में इसके फूल आते हैं। और दोस्तों इसकी इसकी जो छाल है बहुत ही उपयोगी होती है और ये आप ज़मीन में जब लगाएंगे तो ये बहुत बड़ा विशाल प्लांट बनता है। पर मैंने इसको बोनसाई बनाने के लिए घर में एक पॉट में लगाया है। तो आप, आप कोई भी प्लांट को पॉट में जब लगाते हैं तो वेल ड्रेन सॉइल दें। और दोस्तों ये फुल सन में चलता है। ये जो प्लांट है फुल सन पसंद करता है। जैसे कि ये ज़मीन में लगाते हैं तो इसको पूरी फुल धूप देनी चाहिए और पॉट में लगाते हैं दोस्तों तो ये इसको तीन या चार घंटे की फुल सनलाइट में रखेंगे तो बहुत ही अच्छे से ये दोस्तों चलेगा। तो इसके अगर हम बोनसाई बनाएंगे तो बहुत ही अच्छा। और अगर जब भी हमें इसकी पत्ती की ज़रूरत होती है तो हम इसकी पत्तियों को यूज़ कर लेते हैं। ये दोस्तों बड़ा ना हो पाए इसके लिए हमें इसके ऊपर ऊपर से इस प्लांट को कट करते रहते हैं तो इसकी नई नई शाखाएं निकलती रहती हैं। आप इसको कितना भी कैसे भी इसको आप बोनसाई का रूप दे सकते हैं और ये बहुत ही अच्छे से बड़ा हो जाएगा। और ऊपर से आप इसको काटते रहेंगे तो आपका प्लांट ज़्यादा बड़ा नहीं होगा दोस्तों। इसको फुल सन में रखना और वेल ड्रेन सॉइल देना। और दोस्तों फर्स्ट फर्टिलाइज़र की बात मैं बता तो इसको ना महीने में एक बार अगर आप वर्मी कंपोस्ट देंगे तो ये बहुत ही अच्छे से चलेगा। और पेस्टिसाइड तो दोस्तों इसमें कम ही लगते हैं, फिर भी आप महीने में एक बार नीम ऑयल का स्प्रे करते रहेंगे तो ये इसमें पत्तियों में कीड़े वैसे तो लगते नहीं हैं, फिर भी आप समय-समय पर इसको नीम ऑयल का स्प्रे कर देंगे तो ये बहुत ही अच्छे से चलेगा। इस तरह की धरोहर हम अपने घर में रखेंगे, अपने बच्चों को बताएंगे तो वो भी हमारे बच्चे भी जानेंगे कि किस तरह से हमारे medicinal plant होते हैं। तो ये सब जानकारी आपको कैसी लगी, अच्छी लगी तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना दोस्तों। और अगर आप कचनार लगाना चाहते हैं तो आप इस कचनार के प्लांट को अपने घर पे बोनसाई के रूप में ज़रूर लगाना और अपना ध्यान ज़रूर रखना दोस्तों, और सब्सक्राइब ज़रूर करना। Bye bye.